कौन से रोग मच्छरों द्वारा आपके फैलते हैं, कौन सी बीमारी मच्छरों के द्वारा फैलती है। देखिए मच्छर किसकी वजह से ज्यादा फैलते हैं? मच्छर फैलते हैं जहां पर भी एक जगह पर पानी आपका रुका रहेगा, ठीक है, एक जगह पर जो आपका पानी रहता है, जब ये पानी आपका रुक जाता है तो भी आप लोगों के मच्छर यहाँ पर होते हैं, जिसकी वजह से इस पानी के अंदर क्या आ जाता है, इस पानी के अंदर उत्पन्न होता है लार्वा होता है, ठीक है, लार्वा उत्पन्न होता है और जिसकी वजह से ठहरे हुए पानी के अंदर भी machar se hone wali bimariyan यहाँ पर फैल जाती है। उसके अलावा आप लोगों ने एक चीज और देखी होगी, जो मच्छर होते हैं, तो मच्छर जो होते हैं जब हमें काटते हैं, हमें संक्रमित करते हैं, उसकी वजह से भी फैलता है, ठीक है। जो यहाँ पर संक्रमण होता है, संक्रमित करते हैं जो आपके मच्छर होते हैं, उसकी वजह से भी हमें मच्छरों से फैलने वाले रोग यहाँ पर होते हैं। बेसिकली जो हमारे शरीर का जो गर्म हिस्सा होता है, खासकर आपने देखा होगा जैसे पैर के जो तलवे होते हैं, तो पैरों पर मच्छर आपको बहुत ज्यादा लगते हुए दिखाई देंगे। अगर आप लोग कहीं ऐसी जगह होंगे जहां पर मच्छर होंगे तो वहां पर उसको काटेगा, ठीक है। तो मच्छरों से होने वाले जो आपकी बीमारियां है, रोग है, निमोनिया नहीं है, डेंगू है और आपका मलेरिया है, ये दो आपके मच्छरों से होने वाली आपकी बीमारियां यहाँ पर देखने को मिल जाती है, ठीक है। जैसे जो आपका डेंगू होता है, तो डेंगू आपका किसकी वजह से हो जाता है, ये आपका, अच्छा आप लोग बताओ डेंगू किसकी वजह से होता है, जरा कमेंट बॉक्स में बताइए। इतने मैं आपको एक चीज बताता हूँ डेंगू और मलेरिया से जुड़ी हुई। I think वो क्वेश्चन हमने लिया हुआ है कि किसको नोबेल पुरस्कार मिला था 1902 के अंदर, उस जरा वैज्ञानिक का नाम बताओ जिसका संबंध हमारे देश के उत्तराखंड से पड़ता है, ठीक है, जो उत्तराखंड स्टेट है, उसके बारे में बताइए कि उन्होंने कौन से मनो आपके वैज्ञानिक थे और किस पर शोध करने के लिए उनको मिला था। जरा कमेंट बॉक्स में इसका मुझे आंसर यहाँ पर दीजिए, ठीक है। अब देखिए जैसे मैं बात कर रहा हूँ मलेरिया की बात करूं तो जो मलेरिया की आपकी दवाई होती है, ये भी कभी एग्जाम में पूछ ली जाती है, जो बनती है आपकी जो कुनैन दवाई होती है, कौन सी दवाई होती है, जो होती है आपकी कुनैन दवाई होती है। और ये दवाई किससे बनती है, एक सिनकोना नाम का पेड़ होता है। क्या होता है, एक सिनकोना नाम का जो पेड़ होता है, इस पेड़ की जो छाल होती है, इस पेड़ की छाल से बनती है आपकी मलेरिया की दवाई, इस छाल से बनती है, ठीक। एक क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि मतलब अगर आपको मलेरिया खत्म करना है या फिर मलेरिया खत्म करने के लिए ये जो आपकी डेंगू की जो आपकी बीमारी है, मलेरिया की बीमारी है, तो किस प्रकार से इसको कम किया जा सकता है। तो कभी-कभी एग्जाम में आता है, जैसे मान लीजिए जहां पर भी आपका पानी है, इस पानी के अंदर आप लोग तेल मिला दो, ठीक है, इसके अंदर आप लोग यहाँ पर तेल मिला दो, तो जब तेल मिला जाएंगे तो उसकी वजह से पानी का पृष्ठ तनाव क्या हो जाता है, कम कम हो जाता है। इस पानी का जो पृष्ठ तनाव होता है, डेंसिटी होती है, वो यहाँ पर कम हो जाता है। जब यहाँ पर कम हो जाता है तो इसके अंदर जो लार्वा होता है ना, वो यहाँ पर फिर सांस नहीं ले पाता और वो लार्वा फिर वही के वही आपके मर जाते हैं। एक और दूसरा तरीका है, अगर आपको ये लार्वा मारने है ना, तो उस पानी के अंदर यहाँ पर आप वो छोड़ दो, मछलियां छोड़ दो। मछली क्या होती है, इन लार्वा को खा जाती है। क्या करती है मछली, मछली यहाँ पर इन लार्वा को खा जाती है, जिसकी वजह से भी आपके इसके यहाँ पर रोकथाम होती है। हालांकि और बहुत सारे रोकथाम है, मच्छरदानी का यूज कर लीजिए आप लोग, पानी को एक जगह इकट्ठे मत करिए, ये काफी चीजें यहाँ पर आपको दी हुई है, ठीक है।
रोनाल्ड रोस, बिल्कुल सही बात है, रोनाल्ड रोस आप लोगों ने यहाँ पर सही बताया, ठीक है। तो ये बात हो गई, और इसका भी जरा आंसर दे दो भाई, ये मलेरिया और जो आपका डेंगू होता है किस मच्छर के काटने से होता है, जरा इसके बारे में और आंसर आप लोग दीजिए, ठीक है। ठीक ठीक है भाई, चलो भाई, तुम इसके बारे में आंसर नहीं आया अभी तक, नहीं आया, ठीक ठीक है। अरे ऐसी सिंपल से याद कर लो ना यार, माँ फॉर मलेरिया, माँ फॉर मादा एनाफिलिस, मामा से याद कर लो ना इसको, ठीक है। बड़ा सिंपल सा आता है, माँ से मलेरिया और माँ से मादा एनाफिलिस जो मच्छर होता है उसकी काटने की वजह से होता है, तो बड़ा बेसिक सा चीज है, ठीक है। और डेंगू आपका वायरस की वजह से होता है जो संक्रमित होता है, जैसे मान लीजिए किसी को यहाँ पर डेंगू हो गया, ठीक है। अच्छा एक क्वेश्चन और मुझे यहाँ पर ध्यान आया जो आपके एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, उसको बताऊंगा अभी। जैसे मान लीजिए किसी मच्छर ने डेंगू वाले व्यक्ति को काट लिया और फिर वो दूसरे व्यक्ति को भी जाकर काट लेता है, संक्रमित कर देता है, तो उसकी वजह से आपके डेंगू का जो बीमारी होती है वो देखने को मिलती है। एक क्वेश्चन ये आता है कि मान लीजिए किसी व्यक्ति को यहाँ पर मलेरिया हो गया या डेंगू हो गया, तो कौन से लक्षण उसके देखने को मिल जाते हैं। तो आपके एग्जाम में पिछली बार लक्षण भी पूछ लिए, ठीक है, पिछली बार आपके एग्जाम में लक्षण भी पूछ लिए, सिम्टम्स भी पूछ लिए। अबे भाई जब डेंगू होगा, मलेरिया होगा, तो सबसे ज्यादा लक्षण कौन सा देखने को मिलता है? बुखार देखने को मिलता है, सर में दर्द देखने को मिलता है। ये सभी सारे लक्षण हैं जिसके बारे में कोई ऐसा नहीं होगा जो ना जानता हो, ठीक है। बुखार होगा, सर्दी लगेगी, उसके अलावा सिर दर्द यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये सभी लक्षण हो जाते हैं, इनकी जो निशानी होती है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। तो ये बात हो गई भाई आपके मच्छरों की यहाँ पर बात होगी जो मैंने आपको बताई, ठीक।